हेलो बच्चों, मैं आप लोगों के लिए एनसीईआरटी कक्षा ग्यारह का विषय भूगोल लेके आई हूँ। जो भूगोल के मूल सिद्धांत हैं वो हैं। तो आप अगर कोई भी कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं या आप NCERT आप कक्षा ग्यारह में हैं, चाहे वो कोई भी बोर्ड हो, तो आप इसको ज़रूर देख सकते हैं। तो इसको देखिए आगे, अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। भूगोल एक विषय के रूप में क्या है, इसका अध्ययन हम लोग देख करेंगे और आगे देखेंगे कि क्या है। भूगोल शब्द हिंदी के दो शब्द से मिलके बना है, भू और गोल। ये आप लोग जानते होंगे, अर्थात पृथ्वी गोल है। जानते हैं हम लोग सभी क्या पृथ्वी क्या है, गोल है। दो सौ चौंतीस ईसा पूर्व यूनान के प्रसिद्ध विद्वान इरेटोस्थनीज ने इस विषय की परिभाषा देने के लिए जियो और जिसका जियो का अर्थ क्या होता है, जियो यानी पृथ्वी, और ग्राफ्स वर्णन का प्रयोग किया। इसका शाब्दिक अर्थ है पृथ्वी का वर्णन करना। वर्तमान समय में भूगोल शब्द का अर्थ पृथ्वी के धरातल पर पाई जाने वाली स्थानिक सामयिक विभिन्नताओं, स्थानिक स्थानिक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्पेशल्स, सामयिक यानी टेम्पोरल, विभिन्नताओं यानी वेरिएशंस, वेरिएशंस के अध्ययन को भूगोल कहते हैं। भूगोल के अध्ययन की दो प्रमुख उपागम हैं। क्या है? एक है क्रमबद्ध और दूसरा क्या है, प्रादेशिक। क्रमबद्ध और प्रादेशिक। भूगोल का महत्व क्या है? भूगोल विविधता समझने तथा समय एवं स्थान के संदर्भ में ऐसी विभिन्नताओं को उत्पन्न करने वाले कारकों की खोज करने की क्षमता प्रदान करता है। इससे मानचित्र में परिवर्तित गोलक को समझने तथा धरातल, विश्व की मृदा, खनिज संपदा, मौसम, जलवायु, जनसंख्या, यातायात और संचार के साधन तथा स्थानीय परिदृश्यों के बारे में जानकारी मिलती है। इसके अतिरिक्त पर्वत, पठार, मैदान, रेगिस्तान, समुद्र, झील, पर्यावरण और सांस्कृतिक तथ्यों के बारे में भी जानकारी मिलती है। भौतिक महत्वपूर्ण तथ्य। अब इस टॉपिक, इस चैप्टर में क्या महत्वपूर्ण तथ्य है? प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन निर्वाह के लिए अपने आसपास के संसाधनों पर निर्भर करते हैं। आदि समाज अपने भरण पोषण के लिए प्राकृतिक निर्वाह संसाधनों जैसे पशुओं और खाद्य पौधों पर आश्रित था।
दो नंबर, इराटोस्थनीज नामक एक ग्रीक ग्रीक विद्वान द्वारा सबसे पहले भूगोल शब्द का इस्तेमाल किया गया था। यह शब्द ग्रीक भाषा के दो मूल शब्दों जियो अर्थात पृथ्वी यानी ग्राफिक्स अर्थात वर्णन करना से लिया गया है। इसके अंतर्गत ज्योग्राफी का अर्थ है पृथ्वी का वर्णन करना। तीसरा है, भूगोल वेत्ता मात्र धरातल पर तथ्यों में विविधता का अध्ययन नहीं करते, जबकि उन कारकों को पढ़ते हैं जो इन विविधताओं की वजह होती है। उदाहरण, फसल का स्वरूप एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में भिन्न होता है, लेकिन यह भिन्नता एक तथ्य के रूप में जलवायु, बाजार में मांग, किसानों की व्यय क्षमता, मिट्टी, तकनीकी निवेश की उपलब्धता आदि में विभिन्नता से संबंधित होती है। एक वैज्ञानिक विषय के रूप में भूगोल तीन वर्गीकृत प्रश्नों से संबंधित है। कुछ प्रश्न धरातल पर पाए जाने वाले प्राकृतिक और सांस्कृतिक प्राकृतिक और सांस्कृतिक विशेषताओं के प्रतिरूप की पहचान से जुड़े होते हैं, जो क्या प्रश्न के उत्तर देते हैं। कुछ प्रश्न कौन, कुछ क्या होते हैं, क्या से होते हैं, और कुछ कौन से तत्व कहाँ स्थित है से संबंधित सूचीबद्ध सूचनाओं से क्या होते हैं, जुड़े होते हैं। ये प्रश्न व्याख्या अथवा तत्वों एवं तथ्यों के मध्य कार्य कारण संबंध से जुड़े हुए होते हैं। भूगोल यह पक्ष क्यों प्रश्न से जुड़ा हुआ होता है। कुछ प्रश्न पृथ्वी पर भौतिक तथा सांस्कृतिक तत्वों के वितरण से संबंधित होते हैं, जो कहाँ प्रश्न से संबंधित होते हैं। भूगोल की सभी शाखाएँ, आर्थिक भूगोल, भूगोल की तो अनेक सी शाखाएँ हैं, तो बोल रहा है जो भूगोल की सभी शाखाएँ क्या क्या हैं, आर्थिक भूगोल, जनसंख्या भूगोल, अधिवास भूगोल, सामाजिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल विषयों से घनिष्ठता से जुड़ी है, क्योंकि इनमें सभी स्थानिक विशेषताएँ जुड़ी हुई हैं। जैसे आर्थिक भूगोल, अगर हम आर्थिक भूगोल क्या है, उनके आर्थिक पद से जुड़ा हुआ है। भू आर्थिक भूगोल में हम क्या अध्ययन करते हैं कि हमारे पहले से अगर हम प्राचीन काल में चले जाए तो कैसे अपना भरण पोषण करते थे आदि मानव, क्या क्रियाकलाप करते थे, जो क्रियाकलाप है या जो व्यवसाय है वो किसमें आता है, आर्थिक में आता है, यानी भूगोल का एक शाखा आर्थिक भी हो गया। इस तरह भूगोल की ये सभी शाखाएँ हैं और सभी एक दूसरे से क्या है, जुड़ी हुई है। एक भूगोलवेत्ता को गणित एवं कला विशेषतः मानचित्र रेखांकन में निपुण होना चाहिए। भूगोल खगोलीय स्थितियों के अध्ययन से भी जुड़ा हुआ है, जो अक्षांश एवं देशांतरों का विवरण प्रस्तुत करता है। वनस्पति शास्त्र जैव भूगोल तथा पारिस्थितिक विज्ञान से ज़्यादा निकटता से जुड़ा है, क्योंकि मानव विभिन्न स्थानिक पर्यावरण में निवास करता है। जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान, भू आकृति विज्ञान, मृदा भूगोल का प्राकृतिक विज्ञान से घनिष्ठ संबंध है, क्योंकि ये अपनी सूचनाएं इन्हीं विज्ञानों से प्राप्त करते हैं। भूगोल के अध्ययन के दो प्रमुख उपागम हैं, एक क्रमबद्ध उपागम, दूसरा प्रादेशिक उपागम। तो कितने उपागम हैं? दो, क्रमबद्ध और प्रादेशिक। भूगोल, क्रमबद्ध भूगोल के जन्मदाता जर्मन भूगोलवेत्ता अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट थे। कौन थे? हम्बोल्ट महोदय जो थे वो बहुत ही बहुत बहुत ही हम्बोल्ट महोदय का बहुत बड़ा योगदान है भूगोल के क्षेत्र में। इन्होंने ही क्रमबद्ध भूगोल की जो अवधारणा है सबसे पहले इन्होंने ही लाया था। प्रादेशिक भूगोल के जन्मदाता जर्मन भूगोलवेत्ता कार्ल रिटर थे। भूगोल की शाखाएं प्रादेशिक उपागम के आधार पर। अब हम यहाँ इस फ्लो चार्ट में देखेंगे कि क्या भूगोल की शाखाएं हैं, जैसे प्रादेशिक अध्ययन या क्षेत्रीय अध्ययन। इस प्रादेशिक अध्ययन या क्षेत्रीय अध्ययन को यहाँ पे तीन भागों में बांटा गया है। स्थूल प्रादेशिक अध्ययन, मध्य प्रादेशिक अध्ययन और सूक्ष्म प्रादेशिक अध्ययन। फिर आ जाइए प्रादेशिक विकास, प्रादेशिक विश्लेषण और प्रादेशिक योजना। प्रादेशिक योजना को फिर दो भागों में यहाँ बांटा है। प्रादेशिक योजना में एक आएगा देश और ग्रामीण योजना, दूसरा आएगा शहरी योजना। तो हमारा ये नोट्स यहीं तक था। तो गाइस आप मेरे चैनल को ज़रूर शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करें।